प्रेंड नमस्कार मैं हूँ मुकेश बर्मा और आप सबका मैं अपने यूटूब चैनल लर्न सड्डा पे बहुत बहुत सावयत करता हूँ तो फ्रेंड डेली क्रेंट अफेर की ये स्रिंखला अनुवरा लगातार चल रही है आपने देखा होगा पिछले महीने का पूरा करेंट अफेर्स हमने कबर करा है नॉम्बर महीने का और दिसंबर महीने में 4 दिसंबर तक की कलास आपकी हो चुकी है ये आज आप सबके सामने में 5 दिसंबर का करेंट अफेर्स लेके उपस्तित हुआ हूँ तो फ्रेंड्स आज हम देखेंगे कि पिछले 2-3 दिनों में ऐसी कौन-कौन सी घटनाय हुई है जो आपका जानना एकजाम की दृष्टी से बहुत ही महतपूर है तो फ्रेंड्स आज हम चर्चा करेंगे टाप 10 करण अफेर्स पे तो देरना करते हुए आए देखते हैं आज का पहला टॉपिक ऐसा कौन सा है जो एकजाम की दृष्टी से बहुत ही महतपूर है तो फ्रेंड्स आज का पहला टापिक जो बहुत महतपूर मैंने इसको इस्टार कर दिया है तमिल नाडू है तो फ्रेंड्स तमिल नाडू क्यों महतपूर है तमिल नाडू इसलिए चर्चा में है और इसलिए महतपूर है क्योंकि लगातार छठे वर्स देश में अंगदान म पहले नंबर पे है लगातार छाठी वर्स तमिलनाडू अंगदान में पहला राज अर्था सीर्स राज घोसित हुआ है अगर आप से सवाल पूछे कि अंगदान में सीर्स राज कौन सा है तो इसका सही जबाब होगा तमिलनाडू तो फ्रेंड्स तमिलनाडू लगातार हैं जो हमारे लिए जानना आवस्यक है तो फ्रेंड्स तमिलनाड में ही इंटिग्राल कोच फैक्टरी है इंटिग्राल कोच फैक्टरी कहां पर है अगर आपसे पूछे तो इंटिग्राल कोच फैक्टरी पेरामबूर में है तमिलनाड में इसके लावा फ्रेंड्स रानी पेट और रानी पेट तो तूती, कोरिन, नेवली और रानी पेट ये तीन उर्बरक खाने आपकी तमिल्लाड में स्थित है इसके अलावा वहाँ पे दो परमाण उर्जा साइयनत्र भी लगे हैं कहाँ पे तमिल्लाड में कौन-कौन से हैं एक कुडन कुलम तो फ्रेंड्स एक है आपका कुडन कुलम और दूसरा है आपका कलपक्कम परमाण उर्जा सहियत तो तमिलाड में दो परमाण उर्जा सहियत है एक आपका कुडन कुलम है और दूसरा आपका कलपकम है इसके लाब हमने देखा कि तूती कोरी नेवेली रानी पे टोरबरक कार खाने कहा पिस्तित है तमिलनावड में इस्तित है इंटिग्रल कोच फैट्री कहा पिस्तित है तमिलनावड के पेरामबूर में इस्तित है करन की दृष्टी से क्या महातपूर है तो फ्रेंड्स करन की दृष्टी से ये महातपूर है कि तमिलनावड लगाता का सुभारम किया गया है आपसे अगर सवाल पूछे कि बाल सुलब पुलिस इस्टेशन का सुभारम कहां पे किया गया है तो इसका सही जवाब होगा कि बाल सुलब पुलिस इस्टेशन का सुभारम आपके पुड़े में किया गया है किसके द्वारा ये पुलिस इस्टेशन स सुभारम किया गया है कहां पे किया गया पूड़े में किया गया है तो इसमें क्या होगा कान्यूनी रूप से अपराधी बच्चों को अनुकूल वातावरंड दिया जाएगा तो इस बाल सुलप पुलिस स्टेशन में कान्यूनी रूप से जो अपराधी घोसित हो चुके हैं बाल सुलपल स्टेशन का सुभारम किया गया है आज देखते हैं अगला टापिक फ्रेंड्स आज की दिन का तीसरा महत्पूर टापिक जो चर्चा में है वो है आपका लाहोर तो लाहोर क्यों चर्चा में लाहोर इसलिए चर्चा में है कि US Air Quality Index आपका लाहोर को ओके फ्रेंट्स सिकेंड अस्थान पे आपका सिकेंड प्लेस पे आपका डिल ही है और थर्ड प्लेस पे आपका नेपाल की राध्धानी काटमांडू है तो फ्रेंट्स टाप तीन परदूसी सहरों की अगर बात की जाए तो पहले नमबर पे लाहोर है, दूसरे नमबर पे दिल्ली है, तीसरे नमबर पे नेपाल की दाध्धानी काटमांडू है ओके फ्रेंट्स किसके दौरा घुसित किया गई? यूएस एयर क्वाल्टी इंडेक्स की दौरा लाहोर को सबसे परदूसी सहर दुनिया का घुसित किया गया है, दूसरे नमबर पे दिल्ली और तीसरे नमबर पे काटमांडू है फ्रेंट्स लाहोर को हम पाकिस्तान की सांस्कृतिक राध्धानी की रूप में जानते हैं लाहोर पाकिस्तान की सांस्कृतिक राध्धानी है एक और फ्रेक्ट याद कर लिजिए कि लाहोर पाकिस्तान की सांस्कृतिक राध्धानी है तो फ्रेंड्स ये तीन टापिक हमने पढ़ा आई देखते हैं आज इक रंट फेर्स का चौथा महत्पूर टापिक कौन सा है गोवा फ्रेंड्स चर्चा में है गोवा क्यों चर्चा में फ्रेंड्स तो एकमुस्त बिजली बिल निप्तारा योजना का सुभारम किया गया है इस्ट्रा चार्च नहीं लगेगा तो फ्रेंड्स सरकार एक सहुलियत दे रही है कि जो बहुत बड़े बकायदार है जिनोंने बहुत दिन से बिजली का बिल पेंडिंग रखा जमा नहीं किया है उनको कोई इस्ट्रा चार्च नहीं लगेगा वो एक बार में लाके अपना मोरा केला और हर्मल मिर्च इसके माँ में ही आपका तो अगर कभी आपसे पूछे कि एसस्विनी योजना कहां चलाई जा रही है तो सस्वनी योजना आपका गोई में चलाई जा रही है, जो कि एक स्वास्त योजना है, स्वास्त के लिए, ओके फ्रेंस, करेंड की दुरिष्टी से क्या महत्छिपूर्था एक मुस्त बिजली बिल निप्टान योजना का प्रारम किया गया, कहां पे? गोई में, गोई के में हमने देखा तो गोवा के दो उत्पाद एक मोईरा केला और एक हरमल मिर्च इन दोनों को जी आई टैंग मिला हुआ है इसके अलावा यह ससुनी योजना वहीं पर चलाई जा रही है आई देखते फ्रेंड्स आज चेकरंट फेर्ज की पांचवी महत्पून टॉपिक कौन सी है अभी हाली में देव दिपावली महस्तो का आयूजन किया गया था देव देवाली महस्तो देव दिपावली महस्तो कहा मनाया गया है यह सवाल पूछ सकता आप से तो देव दिपावली महस्तो आपका मनाया गया है बारांसी में तो फ्रेंड्स बारांसी में देव जापुर में मनाया जाता है, ओके फ्रिंट्स, अगर आप से कभी सवाल पूछे कि देव दीपावली महोसो का आयोजन कहां किया गया, तो देव दीपावली महोसो का आयोजन आपकी बारांसी में किया गया, अब बारांसी से समंदित कुछ और फैट को हम कलेट की हैं, आप के सल की कुईश्चन है इसको एक्जा में पूछा जाएगा इसके लामा रत्यात्रा मेला तो दो मेला और यात कर लिजे बारांसी का एक नक कटईया मेला है और एक रत्यात्रा मेला यह दोनों मेले कहां पर लगते हैं तो यह दोनों मेले आपके बारांसी में लगते हैं कौन- वरारसी में बनने के लिए ही प्रस्तावित है नाम क्या है उसका Central Water and Power Research Station वरारसी में प्रस्तावित है दूसरा महातपूर्ट टॉपिक ये है कि इंडियन इस्टिटूट आफ हैंडलूम टेकनोलोजी कहां पिस्तित है अगर ये सवाल कभी आपसे पूछे कि इंडियन इस्टिटूट आफ हैंडलूम टेकनोलोजी कई बार पुछा गया इसलिए मैंने इसको यहां पे लिखा है तो ये आपका वरारसी मिस्तित है करेंड की दिरिष्टी से बस यहीं महातपूर्ट है दोनों बारारसी में लगते है बारारसी में दो महातपूर्ट इस्टिटूट है पहला आपका है सेंट्रल वाटर एंड पावर रिसर्ची स्टेशन जो की प्रस्तावित है बनने के लिए और दूसरा है इंडियन इस्टिटूट आफ हैंडलूम टेकनोलोजी वारारसी में दोनों टोलोग यह एक जोला मुखी है जिसमें उद्गार हुआ है नाम क्या है माउंट इली लेवेटो लोग कहा की है यह जोला मुखी तो फ्रेंड इंडोनेसिया की जोला मुखी है यह सवाल पूसकता है जहां पर कहीं पर जोला मुखी उद्गार होता है या इस्थोर्ट होता है तो ऐसे सवाल एकजाम में पूछ ली जाते हैं अगर डारेट यह ना पूछेगा करेंट वाला तो यह पूछ लेगा कि माउंट इली लेवेटो लोग जोला मुखी कहां पर इस्थित है इंडोनेसिया, फिलिपिन्स, जापान या कोई और देश देदेगा तो इसका सही जवाब होगा इंडोनेसिया में इंडोनेसिया में ही दो और जोला मुखी हैं तीन आप जान चुकी जवाला मुखी इंडोनेसिया की एक तो माउंट इली लेवेटो लोग है जो इंडोनेसिया में इस्तिता और हाली में इसमें जवाला मुखी उद्गार हुआ इसके लाएं दो और हमने देखा माउंट कराका टोमो एंड माउंट सीनावूल लाहोर के बारे में जो सबसे परदूसी सहर है US Air Quality Index द्वारा एक रैंकिंग जारी की गए जिसमें सबसे परदूसी सहर आपका लाहोर है दूसरे नमबर पे दिल्ली है तिसरे नमबर पे काटमांडू है चौथा टापिक हमने गुवा के बारे में पढ़ा जिसने एकमुस्त बिजली निप्टा नियोजना सुरू की है पांचवाँ टापिक हमने बाराणसी की बारे में पढ़ा जहां पे देव दीपाली महोस्तो मनाया गया है और छटवाँ टापिक हमने माउंट इली लेवेटो लोग जौला मुखी उद्गार की बारे में पढ़ा जो इंडोनेसिया में इस्तित है तो फ्रेंट्स यह रहा छे टापिक बाकि के पांच जो चार और बच्चे हुए टापिक हैं आई उसको भी देखते हैं तो फ्रेंट्स आज की करेंट फ्रेंट्स की छे टापिक हमने पढ़के खतम किया है बाकि के जो बच्चे हुए चार और टापिक हैं आई उसको भी देख लेते हैं फ्रेंट्स आज की करेंट फ्रेंट्स की सात्वी टापिक जो महापूर है वो चर्चा में है संदीब कटारिय जी तो फिरन संदीब कटारिय जी चर्चा में क्यों है संदीब कटारिय जी चर्चा में इसलिए है कि बाटा का नया बैस्विक मुख कारिकारी अधिकारी न्यूक्ड किया गया है या निर्वाचित किया गया है या न्यूक्द किया गया है तो इसी लिए चर्चा में है आपके संदीब कटारिया जिनको बाटा का नया बैस्विक मुख कारिकारी अधिकारी न्यूक्द किया गया है आई देखते हैं आज की करंट फेर्स की आठ्विन टापिक क्या है फ्रें में किस राजी ने 2030 तक AIDS को पूरी तरीके से खत्म करने का लच्छ ने धारित किया है। लच रखा है तो फ्रेंड्स इस बार के एर्स दिवस का थीम भी देख लेते हैं कि क्या रहा है थीम एक दिसमर का तो इस बार का थीम है फ्रेंड्स इंडिंग दा HIV इपेडिमिक इंडिंग दा HIV इपेडिमिक, re-silence और इंपक्ट इंडिंग दा HIV इपेडिमिक इसके बाद है re-silence and impact तो इसको लिख लीजिए पूछ सकता है थीम हर बार दिवस का कोई थीम पूछता है तो हो सकता है इस बार HIV का थीम पूछ ले थीम है इंडिंग दा HIV इपेडिमिक re-silence and impact इसके लाओ फ्रेंड्स हमने अभी कुडन कुलम और कल्पक्कम कुडन कुलम और कल्पक्कम दो परमाड उर्जा सहियंत कहां पर पढ़ा है तमिल नाड़ में पढ़ा है अब दो और देख लीजे मध्यपरदेश में चुटका और भीमपुरा परमाड उर्जा सहियंत है एक परमाड उर्जा सहियंत कहीं न कहीं से सवाल बनता है एकजाम में तो ऐसे ऐसे करके हम एक एक स्टेट का आपको बताते हुई चल रहे हैं बता देंगे जो भी स्टेट चर्चा में आएगा उसके परमाड उर्जा सहियंत की बारे में हम आप से बात करेंगे तो तमिलनार्ड की बारे हमने दो पढ़ा तक कुडन कुलम और कलपका मर्माड उर्जा सहियंत अब हम पढ़ रहे हैं मध्यपर्देश के बारे में वहाँ पे चुटका और भीमपुरा परमाण उर्जा साइयंतर है तो चुटका और भीमपुरा परमाण उर्जा साइयंतर कहाँ पे हैं मध्यपर्देश में है आईए फ्रेंड्स देखते हैं आज करेंट फेर्स का नवा महत्पूर्ट टापिक क्या है फ्रेंड्स उत्राखंड ने छोटे जानवरों के लिए पहला एको ब्रिज का निर्माड किया है तो Friends उत्राकर ने छोटे जानवरों के लिए पहला Eco Bridge का निर्माड किया है Eco Bridge क्या है Friends? तो Eco Bridge घास, फूस और लकड़े से निर्वित होगा बनाया कहां जा रहा है harder तो Friends इस Bridge का निर्माड रामनगर बनपरभाग में किया जा रहा है तो रामनगर बनपरभाग है वहाँ पे छोटे जानुरों के लिए पहला एको बिरिज का निर्माड किया जा रहा है एको बिरिज का मतलब यह है कि यह बिरिज घास फूस और लकड़े से निर्वित होगा छोटे जानुरों के लिए इस बिरिज का निर्माड किया जा रहा है तो अगर आपसे पूछे कि भारत का पहला Eco Village कहां बनाया जा रहा है तो भारत का पहला Eco Village छोटी जनरों के लिए उत्रा खंड में बनाया जा रहा है ओके फ्रेंड राम नगर बन परभाग में आपसे सवाल पूछेगा कि हाली में देश का सबसे अच्छा पूलिस इस्टेशन किसको गूसित किया गया है तो हाली में देश का सबसे अच्छा पूलिस इस्टेशन नांग पोग सेकमाई पूलिस इस्टेशन को गूसित किया गया है जो की मड़ी पूर में इस्थित है दूसरे नमबर पे कौन है तो फ्रेंट दूसरे नमबर पे AWPS सुरा मंगलम पूलिस इस्टेशन तमिलनाडु का है तो सुरा मंगलम पूलिस इस्टेशन तमिलनाडु का है जिसको सिकेंड रंग खासिल हुई है और थर्ड रैंग पे आपका खारसांग पुलिस स्टेशन है जो कि अड़ाचल परदेश में इस्थित है तो फ्रेंड्स हाल ही में पुलिस स्टेशन की रैंकिन जारी की गई है जिसमें देश का सबसा अच्छा पुलिस स्टेशन गुशित हुआ है नांगपोग सेक्माई पुलिस स्टेशन जो की मड़ीपूर में इस्थित है इसके अलामा सेकेंड अस्थान पे आपका AWP या सुरा मंगलम पुलिस स्टेशन तमिलनाडु का है और तिसरे अस्थान पे खारसांग पुलिस स्टेशन अवडाचल परदेश का है तो फ्रेंड्स आज के Current Affairs के ये टाप 10 टापिक हमने पढ़के खतम किया है तो आज था 5 दिसमबर और 5 दिसमबर का Current Affairs हमने पढ़ दिया है जो भी 10 महात पूर टापिक है आप इसका एक नोट्स बनाती हुए चलिए पूरा नवंबर हमने पढ़ाया है आप प्लेलिस्ट में जाएंगे प्लेलिस्ट में Daily Current Affairs के नाम से एक प्लेलिस्ट है उसमें सारे के सारे वीडियो Current Affairs के नवंबर के पढ़े हुए है और दिसमबर में आज 5 दिसमबर के Current Affairs हमने आपको पढ़ा दिया है लाखन फ्रेंड्स मैं आपसे एक बार और कहना चाहूंगा कि चैनल को जादस जादस लोगों तक पहुंचाईए, सजेस्ट करिए कि करेंड अफेर्स देखना आए, तो मुंकेश सरका देखिए, क्योंकि हम करेंड अफेर्स सबसे हट की पढ़ा रहे हैं, उसके साथ टेडिस करते रहे हैं, धन्यवाद